गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है 11 सितंबर और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रॉयल एमपी में। यहाँ पर आप सुनते हैं Madhya Pradesh की सभी महत्वपूर्ण खबरें। खबरों की शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों से। वायुसेना के बेड़े में शामिल हुए पाँच रफाल लड़ाकू विमान। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, सेना की ताकत और क्षमता कई गुना बढ़ी। बाढ़ से हुए नुकसान के आकलन के लिए प्रदेश के दौरे पर पहुँचा केंद्रीय अध्ययन दल, आज लेंगे सीहोर की स्थिति का जायजा। प्रदेश में मरीजों की संख्या के बीच अब तक साठ हजार से ज़्यादा लोग हुए स्वस्थ। विंध्य वैली के उत्पाद पर अब व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के साथ ही फ्लिपकार्ट और अमेजन पर भी उपलब्ध होंगे। और भोपाल, उमरिया, नरसिंहपुर सहित कई जिलों में बारिश से बदला मौसम का मिजाज, लोगों को उमस से मिली राहत। खबरों पे चलते हैं विस्तार से। फ्रांस से खरीदे गए 36 रफाल लड़ाकू विमानों की पहली खेप के पाँच विमान कल वायुसेना के गोल्डन एरो स्क्वाड्रन में विधिवत रूप से शामिल हो गए। अंबाला स्थित वायुसेना स्टेशन पर एक समारोह में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और फ्रांसीसी रक्षा मंत्री फ्लोरेंस पार्ले की मौजूदगी में शामिल किया गया। रफाल विमानों ने भारत के स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस के साथ साथ सुखोई विमानों के साथ तालमेल बिठाते हुए शक्ति तथा तालमेल और जौहर का प्रदर्शन भी किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस अवसर पर कहा कि रफाल लड़ाकू विमान से वायुसेना की ताकत और क्षमता कई गुना बढ़ गई है। प्रदेश में भारी बारिश और बाढ़ से हुए नुकसान का आकलन करने के लिए केंद्रीय अध्ययन दल तीन दिवसीय दौरे पर है। संयुक्त सचिव आशुतोष अग्निहोत्री के नेतृत्व वाली टीम ने कृषि, वित्त और जल संसाधन, सड़क परिवहन और राजमार्ग और ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधिकारी भी शामिल हैं। केंद्रीय अध्ययन दल आज से बाढ़ प्रभावित जिलों सीहोर, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा और देवास का दौरा कर फसलों सहित अन्य नुकसान का आकलन करेगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या इक्यासी हजार से ज़्यादा हो गई, जबकि अब तक कोविड 19 से साठ हजार से ज़्यादा लोग स्वस्थ भी हो चुके हैं।
सीहोर में 21 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिससे संक्रमितों की संख्या 877 हो गई है। शहडोल में कोरोना के 10 नए मामले मिले हैं, जबकि कोविड 19 से दो लोगों की मृत्यु हुई है। सीहोर में कल 31 लोगों के संक्रमण की पुष्टि हुई। खंडवा में तीन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। वहीं तीन मरीजों के संक्रमण मुक्त होने पर अस्पताल से छुट्टी दी गई। अशोकनगर में नौ नए मामलों के साथ संक्रमितों की संख्या 302 हो गई। नीमच में कल 21 लोग स्वस्थ होकर घर लौटे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का डिजिटली उद्घाटन किया। उन्होंने ई गोपाल ऐप की भी शुरुआत की, जिसका उद्देश्य मत्स्य पालन, मत्स्य बीज में व्यापक बेहतरी, संबंधित बाजार और सूचना पोर्टल की व्यवस्था करना है। इस ऐप को किसान सीधे तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के 21 राज्यों में शुरू की जा रही। प्रधानमंत्री ने कहा कि अगले चार पाँच वर्ष में इन योजनाओं पर बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए जाएँगे। रीवा पुलिस प्रशासन ने कोरोना को लेकर लोगों में जागरूक लाने के उद्देश्य से स्थानीय कलाकारों द्वारा एक फिल्म तैयार कराई। कोरोना काल की बहू नाम की इस फिल्म के बारे में बताते हुए आईजी चंचल शेखर ने कहा कि यह फिल्म लोगों को जागरूक करने में मददगार साबित होगी। कुटीर एवं खादी ग्रामोद्योग मंत्री गोपाल भार्गव ने कहा कि लोकल फॉर वोकल के अंतर्गत विंध्या वैली के उत्पादक Best Price, D Mart, Reliance Fresh, Priyadarshini जैसे मॉडर्न व्यावसायिक प्रतिष्ठानों पर उपलब्ध होंगे। साथ ही अमेजॉन, फ्लिपकार्ट के माध्यम से ऑनलाइन भी बिक्री की जाएगी। इसके लिए खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा मार्केटिंग की गई नई रणनीति तैयार की गई है। बोर्ड के प्रबंध संचालक गौतम सिंह ने बताया कि खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के उत्पादों को लोकप्रिय बनाने के लिए कार्ययोजना तैयार की गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि चंबल अटल प्रोग्रेस वे बनने से क्षेत्र का विकास तेजी से होगा और बड़ी संख्या में उद्योग धंधे खुलेंगे, जिससे क्षेत्र के युवाओं को रोजगार मिलेगा। श्री चौहान कल मुरैना जिले के विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों के दौरे पर थे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री चौहान ने दिमनी में अठासी करोड़ और अम्बाह में 101 करोड़ रुपए से अधिक के विकास कार्यों का भूमि पूजन और लोकार्पण किया। समारोह में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया भी मौजूद थे।
अब खबर मौसम की। राजधानी भोपाल में कल दोपहर बाद बादल छाने से लोगों को उमस से राहत मिली। शाम होते होते यहाँ गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी। उधर उमरिया में भी कल कई दिनों बाद तेज बारिश हुई। नरसिंहपुर जिले में भी कई स्थानों पर बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बनने लगा है, जिसके चलते कल से प्रदेश में कई क्षेत्रों में, कई जिलों में बरसात का सिलसिला शुरू होने की संभावना है। मौसम विभाग ने बड़वानी, अलीराजपुर, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, रतलाम, उज्जैन, देवास, रीवा, सतना, सागर, दमोह जिलों में बारिश के आसार जताए हैं। प्रदेश में अगस्त महीने से शुरू हुए नए शैक्षणिक सत्र में शासकीय आईटीआई में अब तक सात हज़ार से अधिक बच्चों का प्रवेश हो चुका है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार आईटीआई प्रवेश में द्वितीय चयन सूची जारी कर दी है। इसमें 13 सितंबर तक प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी। वंचित आवेदक एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर 25 से 28 सितंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो आज की खबरों में इतना ही। कल मिलते हैं। धन्यवाद।